अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। ये गोल्ड का चार्ट है, सत्रह सौ अट्ठासी डॉलर के आसपास गोल्ड चल रहा है। कल हमारा रेजिस्टेंस जो था वो सत्रह सौ अस्सी के आसपास था, ब्रेक हुआ और अभी सत्रह सौ नब्बे इक्यानवे के आसपास चला गया है। कल हमारा रेजिस्टेंस क्या था मुझे याद नहीं आ रहा है, बट I think सत्रह सौ अस्सी के आसपास ही था शायद। एनीवेज अभी सत्रह सौ अट्ठासी चल रहा है, सत्रह सौ नब्बे का हाई बना चुका है। सत्रह सौ नब्बे से ऊपर सस्टेन करने की ज़रूरत है अगर गोल्ड को अट्ठारह सौ डॉलर के आसपास ब्रेक करना है तो, और अट्ठारह सौ डॉलर के ऊपर की क्लोजिंग करनी है तो। कल वैसे मैंने अपने rigi channel पे गोल्ड का बाय दिया था Mcx वालों को, I hope आपने देखा हो। अगर mcx से सिग्नल्स आप लेना चाहते हो तो आप मेरे rigi चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए। rigi channel का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, rigi group का जो जिसमें हम trading discussion करते हैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। Mcx वालों के लिए है ये। अभी फ़िलहाल सत्रह सौ अट्ठासी चल रहा है। अभी का रेजिस्टेंस सपोर्ट देख लेते हैं क्या क्या है। सत्रह सौ अस्सी का आज का सपोर्ट है, इसके नीचे जाता है और सस्टेन करता है तकरीबन सत्रह सौ सत्तर और सत्रह सौ साठ वापस से जा सकता है। सत्रह सौ पचानवे सेवनटीन नाइन्टी फाइव का रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर जाके सस्टेन करता है तो अट्ठारह सौ डॉलर और अट्ठारह सौ दस तक जा सकता है। फिलहाल गोल्ड पॉजिटिव जोन में है, जैसे कि आप देख सकते हो, मस्त पॉजिटिव जोन में है। मस्त तो नहीं बोलूँगा, silver है मस्त पॉजिटिव जोन में, बट पॉजिटिव जोन में है। आते हैं silver पे। यह है silver, बीस पाँच का कल का रेजिस्टेंस है हमारा। बीस पाँच के बाद आप ये देख सकते हो मस्त बीस चौहत्तर के आसपास के हाइट हो रहा है। कल कॉमेक्स में भी बाय दिया था मैंने, Mcx में भी दिया था, दोनों के टारगेट आ गए थे। कॉमेक्स और forex के सिग्नल्स लेने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, नंबर डिस्क्रिप्शन में है। तो रेजिस्टेंस बीस पाँच का ब्रेक होने के बाद मार्केट मस्त पॉजिटिव जोन में चले गए थे। अब इसको चेंज कर देते हैं। सपोर्ट है आज का बीस पैंतालीस का, बीस पैंतालीस के नीचे जाएगा तो silver वापस से वीक जोन में चला जाएगा। बीस इक्यानवे का रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर जाके सस्टेन करता है तो इक्कीस पंद्रह और इक्कीस पचास तक जा सकता है। फिलहाल silver पॉजिटिव जोन में है, गोल्ड भी पॉजिटिव जोन में है, तो रखिएगा ख्याल, बचिएगा सेलिंग से। crude oil पे आता है, नब्बे डॉलर का रेजिस्टेंस था कल, ब्रेक हो चुका है, मार्केट पॉजिटिव जोन में आ चुका है। सपोर्ट है आज का 89.50 का, यानी नवासी पचास का। रेजिस्टेंस है आज का नाइन्टी टू डॉलर फिफ्टी, बयानवे पचास का। ट्रेंड है पॉजिटिव। तीनों मेजर कमोडिटीज़ का जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव हो चुका है, तो रखिएगा ख्याल। आते हैं यूरो पे, उसके बाद देख लेंगे क्रिप्टो। आज वैसे mcx अभी फ़िलहाल बंद है तो mcx के लेवल तो नहीं होंगे। चलिए यूरो है, यूरो चल रहा है एक सौ निन्यानवे, दो सौ पाँच का इसका रेजिस्टेंस अभी भी इंटैक्ट है। दो सौ पाँच के ऊपर वापस से पॉजिटिव हो जाएगा। वैसे एक्चुअली कल दो सौ पाँच का रेजिस्टेंस ब्रेक हो चुका है, तो वैलिड नहीं है ये लेवल। सपोर्ट है आज का एक सौ सत्तर का, रेजिस्टेंस है आज का दो सौ तीस का। ट्रेंड हो चुका है पॉजिटिव, तो रखिएगा ख्याल। अब आते हैं ब्रिटिश के पाउंड पे। ब्रिटिश पाउंड का रेजिस्टेंस था कल इक्कीस दस का। देखें इक्कीस दस ब्रेक हुआ गया। इक्कीस दस ब्रेक होने के बाद तकरीबन इक्कीस चालीस तक चला गया था। वैसे कल हम मैंने इसका बाइंग सिग्नल दिया था अपने सब्सक्राइबर्स को, टारगेट आ गया था कल ही, तो ज़्यादा कुछ खास तो नहीं है। पेड सिग्नल्स लेने के लिए व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया है मैंने। अभी का रेजिस्टेंस है इक्कीस सौ दस का। अच्छा अभी भी वही है। सपोर्ट थोड़ा चेंज हुआ है बीस पचास का। ट्रेंड अभी फ्लैट है इसका, ज़्यादा कुछ ट्रेंड में दिख नहीं रहा है, बट एक डबल बॉटम जैसी स्थिति लग रही है बीस सत्तर के आसपास, तो रखिएगा ख्याल। यहाँ से बाउंस मारने के काफ़ी चांसेस है इसके। एक बार रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाए तो अच्छी बाइंग आनी चाहिए। एक डबल बॉटम जैसी स्थिति लग तो रही है, ये देख सकते हो आप, तो रखिएगा ख्याल। रेजिस्टेंस के ऊपर एक अच्छी बाइंग की उम्मीद है। अब देख लेते हैं बिटकॉइन। यह है बिटकॉइन तेईस आठ सौ पचास का कल रेजिस्टेंस था हमारा, उसके बाद तकरीबन चौबीस ढाई सौ तक चला गया था। अभी भी रेजिस्टेंस, कल का रेजिस्टेंस जो था उसके ऊपर ही चल रहा है, बट लेवल चेंज हो जाएंगे अब, because एक ना एक लेवल ब्रेक हो चुका है। तेईस चार सौ का रेजिस्टेंस है आज का, सॉरी सपोर्ट है आज का, रेजिस्टेंस है आज का चौबीस हज़ार छः सौ का। ट्रेंड पॉजिटिव है तो रखिएगा ख्याल। बिटकॉइन वालों को काफ़ी राहत मिलती हुई दिख रही है, काफ़ी दिन से पॉजिटिव चल रहा है। एथेरियम देख लेते हैं, सत्रह सौ अस्सी का रेजिस्टेंस था, उसके बाद अट्ठारह सौ अठारह का हाई बना है। ये एक विक बनी है सत्रह सौ पच्चीस की। चलिए आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं। सपोर्ट है आज का सत्रह सौ बीस का, रेजिस्टेंस है आज का अट्ठारह सौ बीस का। रखिएगा ख्याल, मार्केट पॉजिटिव जोन में है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। पेड सिग्नल्स की सारी इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। लाइव मार्केट के अपडेट्स के लिए Telegram Twitter के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।